सश्चिकल दोस्तों I hope you are doing well again Welcome to my another vlog और आज के इस vlog में मैं आपको जो बताऊंगा ठीक है वो कुछ काफी इंटरस्टिंग होने वाला है और साथ में आपको मैं तू प्रीविए वीडियो मैं आपको इसमें ये बताने वाला हूं कि आप किस तरह से इंडिया में ही foreign exchange लेके यानि कि UAE धिरम्स जो कि यहां की जो currency है उसे लेके convert करके best rate में अपने पैसे बचाते हुए और plus best flight tickets अब book करके यहां पर आपकिस तरह आ सकते हैं guys मेरा motive यह रहता है कि जो भी मेरे viewers हैं जो भी मेरे videos को like कर रहे हैं subscribe कर रहे हैं और देख रहे हैं videos को तो मैं उनको वह information दूँ जो उनको YouTube पे मिलती नहीं easily क्योंकि मेरा भी जब पहले मन होता था कुछ देखने का तो मुझे भी कुछ जो मुझे content चाहिए होता था वो मुझे नहीं मिलता था कहीं पर भी YouTube पे कोशिश मेरे यह है कि मैं अपनी videos को छोटा रखूँ informative बनाने की कोशिश करूँ और साथ ही साथ आपको information समझ आए इस तरह से easily digestible information जो है मैं आपको डिलिवर करूँ YouTube videos के उपर आपको अगर को mistakes फिर भी लगें तो guys please आप comment में आप मुझे कभी भी बता सकते हैं अपन तो feedback और let's continue to the video so guys आज मैं आपको यह बताता हूँ इसके अंदर कि आप सबसे पहली बात कि मैं आपको दो-तीन interesting facts हैं पर शेयर करता हूँ so पहली चीज तो यह है guys जब भी आप यहां UAE में land करेंगे ठीक है मैं आपको step by step जैसे आप मेरी वीडियो दिखेंगे तो उसके इसाब से आपको idea हो जाएगा कि settle मालब UAE में land होने के बाद settle होते हुए ठीक है आगे job के मालब आपना visa कैसे convert करना जाएगे मैं आपको पहले इंट्रो वीडियो में बताया है तो पूरा हर चीज में step by step cover कर रहा हूँ ताकि आपको easily समझ आए तो मेरी जैसे first video थी उसमें कुछ basic information थी second video में guys मैंने आपको बताया कि किस तरह से आप जो है मालब यहां पे आएं हाना और settle हो जाएं और अब यह जो third video मेरी होगी फोरेक्स के बारे में होगी और flight information के बारे में होगी so guys अगर आपने सुना हो इंडिया में जो foreign exchange जो international company है उसका ना मैं Orient exchange right Orient exchange का मैं link दे दूँगा description में guys उसके best rate है best rate चाहे आपको dollar लेने है दिरम्स लेने है कुछ भी देना है आप कहीं पर भी जा रहे है अगर तो Orient exchange से लीजिए मैं कोई endorse नहीं कर रहा हूं इसको brand को but मैंने भी खुद यहां से लिया है और मैंने यह रिलाइस किया कि इनके rates rates बहुत ही ज्यादा अच्छे हैं बहुत ही cheapest है और बहुत ही अच्छे है as compared to any other provider ठीक है तो मैंने सब rates already confirm किये थे बट मुझे कुछ अच्छा लगा नहीं मुझे ऐसा लगा कि भी सबके expensive हैं तो I think आप वहां पर जाके अगर लेंगे तो इनका जो ऑफिस अदिली में बारक बाकी इंडिया में guys आप कहीं पर भी रहते हैं किसी भी स्टेट में रहते हैं तो यह ओर्येंट का आफिस वहां पर अवेलेबल है ठीक है so no need to worry आपको वहां पर मिलेगा ही मिलेगा ठीक है क्योंकि all over इंडिया है और international brand orient so you can trust completely trust on this so guys second thing मैं आपको दिखाऊंगा कि flight आप कै कैसे बुक कर सकते हैं एक flights बुक करने के लिए guys एक website है उसका भी मैं आपको link description में दे दूँगा वो website का नाम है skyscanner.com ठीक है skyscanner एक British company है guys जिसके ऊपर आपको cheapest flights कहीं कहीं की भी cheapest flights आपको मिल जाएंगे चाहे आप UAE आ रहे हैं कहीं पर भी घुमने जा रहे हैं ठीक है so guys वहां पर आप जाएए अपनी flights का price चेक की जिसमें cheapest option होगा वो चेक कीजिए और उसके अंदर आपको cheapest flight मिल जाएगी एक third party vendor है ठीक है बड़ लेकिन अगर आप trust करते हैं मालब अगर आप अगर आपको लगता है कि हाँ ठीक है अगर मैं इससे book कर सकता हूं तो that's up to you ठीक है मैंने भी एक बार book की थी इससे so no need to worry unless we flight cancel होती है नो तो guys थोड़ा से agent पर trust करना मुश्किल हो था है specifically in these times rest is fine क्योंकि एक British company है तो आपको बता है आप completely trust कर सकते हैं इस पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है so guys third thing है कि जब आप इंडिया से UAE आने वाल नहीं है ठीक है तो आज कल जो है ना RT-PCR का जो चक्कर है ठीक है वो मैं आपको बता देता हूं क्या है जब आप foreign exchange ले ले 500 रुपे की report होती है ठीक है guys वो आपको as per current laws तो मैं बता देता हूं 48 hours परानी होनी चीए ठीक है कोशिश कीजिए guys की direct flight book कीजिए आप किसी भी state से जा रहे हैं ठीक है इंडिया में किसी भी state से दुबई, शार्जा, अबुडवी की direct flight book कीजिए ठीक है क्योंकि उसमें आप आपको किस तरह का test कहां पर चाहिए होगा क्योंकि मेरे 48 hours expire ना हो जाएं तो मुझे वो भी tension थी so आप guys उसका जो rate है एरपोर्ट पर आपका पता लजाएगा एरपोर्ट के हिसाब से उसका rate है right so यह दो जो चीजे है यह दो जो test है आटी PCR 500 रुपे वाला और एक rapid PCR है वो अलग है वो एरपोर्ट पे है ठीक है यह दो test जो है flight में board करने के लिए पुछ चाहिए है और rapid PCR की लाइन में लगके भी मलब आपको कोई दिक्कत ना हो चाहिए लाइन ना भी हो बड़ा आपका time बज्जा है flight मिसना हो आप भी ठीक है 1200 रुपे कुछ आसपास ठीक है so वह आपको वहां से करवाना पड़ेगा because जिस point से आपकी जो international UAE की flight start होनी है ठीक है आपको उस airport पे 100% rapid PCR की facility मिलेगी ही मिलेगी right so वहीं से आपको करवाना है so remember this thing क्योंकि मुझे बहुत दिक्कत हुई थी तो इसलिए मैं आपको यह बता चाहता हूं कि यह जो मेरी तीनों वीडियो जो मैंने बनाई है ठीक है first अपने चैनल पर so यह एक basic चीज है ठीक है कि यहां इंडिया से आप कैसे UAE में आ सकते हैं वीजा लेके exchange करवा के अपने पैसे वहीं से cash लेना guys travel forex card के लिए convince करेंगे वह कभी मत लेना ठीक है उसमे price scanner website से और उसके बाद फिर आप यहां पर जब land करेंगे guys ठीक है कोशिश कीजिए कि दुबई की flight लीजिए ठीक है दुबई में land करेंगे जब ठीक है दुबई में land करेंगे guys तो उसके बाद जब आप airport से बाहर आएंगे ठीक है guys तो please वहां पर taxi मत लीजिए because आपको वहा आपका जो fair amount है जैसे हमारे इंडिया में क्या होता है कि जब हम कोई auto करते है कुछ करते है तो कुछ pre-loaded fair होता है वह उसमें वहां से start होता है जैसे की 15 रुपे 20 रुपे ठीक है अलड़ी वो डाला होता है तो यहां पर भी वो system होता है शार्जा में 3 रुपे से 3 दिरम से start होती है कैब दुबही में नॉर्मली पांच दिरम से start होती है कैब और एरपोर्ट के भार अगर आप एरपोर्ट से लेंगे specific तो 25 दिरम से यह कि अपना रुम जो है यह जो मैं उसमें separate वीडियो बनाऊंगा बट फिर भी अपना एरिया जो है वो आप रखिये मलब रहने वाला जो है शार्जा क्योंकि महां पर आपको cheapest रुम और जिस आप यह देख पा रहे है जो यह रुम यह रुम टाइप है ठीक है यह यह रुम टीक है और रस तो बीकंटियोड प्लीज लाइक सब्सक्राइब एंशियर